तो दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi फिलहाल अमेरिका के दौरे पे है और ये दौरा भारत और अमेरिका के लिए काफी महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि इस दौरे के दरमियान दोनों देशों के बीच में कई सारे महत्वपूर्ण Deal के ऊपर हस्ताक्षर होगा और दोस्तों इन डीलों में कई सारे Deal डिफेंस Deal भी है। हालांकि प्रधानमंत्री narendra modi अमेरिका के दौरे पे है, लेकिन इस दरमियान मीडिया में चर्चा हो रहा है भारत और France के डिफेंस Deal को लेके। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि अमेरिका के दौरे के बाद नेक्स्ट महीने प्रधानमंत्री narendra modi France के दौरे पे भी जाएंगे और उस दौरे के दरमियान भारत और France के बीच में एक ऐसे डिफेंस Deal के ऊपर हस्ताक्षर किया जाएगा या ऐसे डिफेंस Deal के लेके अनाउंसमेंट किया जाएगा जो अमेरिका को काफी अधिक चुभने वाला है। मतलब अमेरिकी कंपनी भारत से डिफेंस Deal एक्सपेक्ट कर रहा है, लेकिन ये Deal मिलने वाला है France को। दोस्तों, लगभग एक महीने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi France के नेशनल डे के लिए 17 जुलाई 2023 के दिन France जाएंगे और बताया जा रहा है कि इस दौरे के दरमियान भारत और France के बीच में 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को लेके Deal का अनाउंसमेंट या Deal के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है। और दोस्तों, ये Deal अमेरिका को काफी अधिक इसलिए भी चुभेगा क्योंकि इस Deal के विपक्ष में अमेरिका के द्वारा भारत के सामने अपने F A eighteen super hornet fighter एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा गया था। और दोस्तों, अमेरिका के एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट और France के राफेल एम दोनों एयरक्राफ्टों को ही गोवा में पिछले साल के गर्मी के दरमियान ट्रायल किया गया था। और दोस्तों, इस तरीके के ट्रायल के बाद अमेरिकी कंपनी बोइंग के तरफ से कई सारे बयान दिया गया और इस तरीके का बयान दिया गया कि मानो राफेल एम इस टेंडर में बोइंग के F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के सामने टिक ही नहीं पाएगा। इवन दोस्तों, इसके बाद टेंडर को हासिल करने के लिए अमेरिकी कंपनी के तरफ से अपने पीआर स्ट्रेटेजी को भी चलाया गया और कई सारे मीडिया हाउसेज में ये खबर भी धड़ल्ले से जारी किया गया कि भारत के टेंडर में तो राफेल टिक ही नहीं सकता और भारत की आवश्यकताओं को राफेल पूरा ही नहीं कर सकता। पर दोस्तों, एक साल गुजरा नहीं कि संपूर्ण एयरक्राफ्टों के जो Deal है ये France के झोली में जाके गिरा है। हालांकि दोस्तों, अमेरिका अभी भी एक्सपेक्ट कर रहा है कि प्रधानमंत्री narendra modi के इस दौरे के दरमियान कोई एक बहुत बड़ा फेरबदल हो जाए और अमेरिका को ये डिफेंस Deal मिल जाए, पर इसका संभावना जहाँ पे काफी कम है। तो वहीं पे दूसरी तरफ अगले महीने जब प्रधानमंत्री narendra modi France में होंगे तो Deal का घोषणा होते ही बोइंग कंपनी के साथ संपूर्ण अमेरिका के लॉबिंग कम्युनिटी को मिर्ची भी लगेगा। अब दोस्तों, इंडियन एक्सप्रेस के हाल ही के एक रिपोर्ट में जानकारी दिया गया है कि इंडियन नेवी के द्वारा भी France के एयरक्राफ्ट मतलब राफेल एम एयरक्राफ्टों को एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट से अधिक पसंद किया जा रहा है। लेकिन अगर कुछ महीने पहले के नेवी के बयान को देखा जाए तो नेवी के द्वारा बताया गया था कि दोनों एयरक्राफ्ट ही नेवी के जरूरतों को पूरा कर सकता है और इसलिए गवर्नमेंट के तरफ से कोई सा भी एयरक्राफ्ट खरीदने का डिसीजन लिया जा सकता है। हालांकि दोस्तों, राफेल एम एयरक्राफ्टों को लेकर अब तक कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आया, लेकिन जितने भी अनऑफिशियल सोर्सेस है उनके तरफ से राफेल एम एयरक्राफ्टों को ही विनर बताया जा रहा है। पर अब तक राफेल एम एयरक्राफ्टों के जो प्राइस नेगोशिएशन है उसे लेके कोई जानकारी नहीं आया और अब तक दोस्तों ये भी नहीं पता चला है कि भारत अगर इन एयरक्राफ्टों को खरीदता भी है तो भारत को कितना खर्चा करना पड़ेगा। हालांकि मीडिया रिपोर्टों के दावे के मुताबिक शायद भारत को एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों के डील के जैसे इतना बड़ा अमाउंट खर्चा करना ना पड़े, बल्कि इस बार राफेल एम एयरक्राफ्टों का कीमत एयरफोर्स की तरफ से खरीदा गया राफेल एयरक्राफ्टों के कीमत के मुकाबले में कम होगा। अब दोस्तों दोनों एयरक्राफ्टों का टेस्ट तो हुआ है, लेकिन सोर्सेस का कहना है कि गवर्नमेंट फिलहाल टेंडर प्रोसेस में आगे ना बढ़ के गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के तहत ही शायद आगे बढ़े। मतलब यहाँ पे प्रधानमंत्री narendra modi के दौरे के दरमियान अगर अमेरिका के साथ एयरक्राफ्टों को लेकर कोई बातचीत नहीं होता है तो एक तरीके से ये क्लियर है कि एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों का पत्ता कट है और भारत राफेल एम एयरक्राफ्टों के तहत ही आगे बढ़ेगा। दोस्तों इंडियन नेवी असल में अपने नए एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर एक बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्ट चाहता है और इंडियन नेवी के पास फिलहाल carrier based multi role fighter aircraft के रूप में केवल मात्र मिग ट्वेंटी नाइन के एयरक्राफ्ट है, जो कि उतना रिलायबल नहीं है जितना रिलायबल एयरक्राफ्टों का भारत को आवश्यकता है। ऊपर से एयरक्राफ्टों की संख्या भी इतना अधिक नहीं है कि दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर एक साथ सभी एयरक्राफ्टों को डिप्लॉय किया जा सके। और दोस्तों इसे देखते हुए ही छब्बीस नए एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर डिसीजन किया गया है, जबकि पहले ऐसे सत्तावन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर डिसीजन लिया गया था। पर दोस्तों अब बताया जा रहा है कि इंडियन नेवी के बाकी के आवश्यकताओं को स्वदेशी twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा किया जाएगा, जो फिलहाल अंडर डेवलपमेंट है। अब दोस्तों मीडिया हाउसेज में राफेल एम एयरक्राफ्टों को लेकर जो पॉजिटिविटी दिखाया जा रहा है उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण एयरफोर्स के बेड़े में राफेल एयरक्राफ्ट होना। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स के पास जो राफेल एयरक्राफ्ट है उनमें और नेवी के बेड़े में इस्तेमाल होने वाले राफेल एम एयरक्राफ्टों में करीब करीब अस्सी प्रतिशत तक टेक्नोलॉजी समान है। अब दोस्तों इससे नेवी के लिए एयरक्राफ्टों के ट्रेनिंग से शुरू करके उसके मेंटेनेंस और सर्विसेबिलिटी को लेके आसानी जहां पे होगा, तो वहीं पे इन्हीं कारणों के वजह से कुछ एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि नेवी शायद राफेल एम एयरक्राफ्टों के ही पक्ष में हो। दोस्तों कुछ सोर्सेस की तरफ से तो ये भी दावा किया जा रहा है कि बीते कुछ सालों में राफेल एम एयरक्राफ्टों के साथ इंडियन नेवी के जो ज्वाइंट एक्सरसाइजेस हुआ है और उसके अलावा पिछले साल के जो एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग था उस दरमियान एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को देखते हुए इंडियन नेवी राफेल एम एयरक्राफ्टों को लेकर काफी अधिक इंप्रेस्ड भी है, जबकि इन सोर्सेस का ये भी दावा है कि इन्हीं कारणों के वजह से इंडियन नेवी के तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सामने राफेल एयरक्राफ्टों को या फिर कहे तो राफेल एम एयरक्राफ्टों को नेवी के ऑपरेशंस के लिए बेस्ट सुटेबल एयरक्राफ्ट के रूप में भी दर्शाया गया। हालांकि दोस्तों जो पब्लिक में ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक नेवी के तरफ से दोनों एयरक्राफ्टों को ही नेवी के जरूरतों को पूरा करने वाला एयरक्राफ्ट के रूप में दर्शाया गया है। मतलब इंडियन नेवी के जो रिक्वायरमेंट है वो दोनों एयरक्राफ्ट ही पूरा कर सकता है। हालांकि इसमें उन्नीस बीस का फर्क हो सकता है और ये फर्क शायद राफेल एम एयरक्राफ्टों को बेनिफिट दे रहा हो। इसके अलावा दोस्तों ऐसे सोर्सेस की तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस, स्पेयर और ट्रेनिंग कॉन्ट्रैक्ट को लेके भी डिटेल में काम किया जा रहा है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इन एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस से शुरू करके बाकी फैसिलिटीज को I N S विक्रांत के ऑन बोर्ड भी चाहता है। हालांकि इसके अलावा गोवा में जहां पे इंडियन नेवी के बेस है वहां पे भी इंडियन नेवी एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस को लेकर फैसिलिटी चाहता है और इसके अलावा गोवा में जो बेस है वहीं पे ही एयरक्राफ्टों के ग्राउंड क्रू और पायलटों के ट्रेनिंग भी होगा। अब दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में और इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों में अगर अंतर को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक राफेल एम एयरक्राफ्टों में डेसॉल्ट एविएशन के द्वारा कुछ सोफिस्टिकेटेड मैरीटाइम सिस्टमों को लगाया गया है जो कि एयरफोर्स के राफेल एयरक्राफ्टों में नहीं है, जैसे कि एक सोफिस्टिकेटेड मैरीटाइम सर्च राडार जो कि दुश्मन के सबमरीनों तक को डिटेक्ट करने में मदद कर सकता है। अब दोस्तों भारत और France के बीच में अगर राफेल एम एयरक्राफ्टों का Deal होता है तो ये घटना अमेरिका के लिए काफी पीड़ादायक होगा, क्योंकि अमेरिका लगातार भारत से एयरक्राफ्टों के Deal चाहता है, लेकिन बीते कई सालों से अमेरिका के द्वारा कई सारे अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफर करने के बावजूद भारत की तरफ से अमेरिकी एयरक्राफ्टों को पसंद किया ही नहीं जा रहा है। दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत अपने खुद के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कई सारे इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट कर रहा है, जिनमें 4.5 जनरेशन के मीडियम क्लास के एयरक्राफ्ट मतलब तेजस मार्क टू से शुरू करके फिफ्थ जनरेशन के एडवांस एयरक्राफ्ट और twin engine deck based fighter aircraft जैसे एयरक्राफ्ट है, जिससे कि आने वाले समय में विदेशी कंपनियों के एयरक्राफ्टों के भारत में आने का संभावना समाप्त हो जाएगा। तो वहीं पे अब अमेरिका जैसे बड़े देश के कंपनियों के लिए इंडियन Deal हासिल करने का दो ही आखिरी मौका बचा था, जिनमें एक तो नेवी के ये 26 एयरक्राफ्टों का टेंडर है, जबकि दूसरा है एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर। पर किसी में भी अमेरिका के संभावनाएं नहीं है। और दूसरी तरफ देखा जाए तो लगातार France एक के बाद एक Deal को हासिल करते जा रहा है। और दोस्तों अमेरिका के दौरे के अगर एक महीने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi France में जाके अमेरिकी एयरक्राफ्टों के जगह में फ्रेंच एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात करते हैं तो आप समझ सकते होंगे कि अमेरिका को कितना बड़ा झटका लगेगा। जबकि वहीं पे दूसरी तरफ भारत के द्वारा France के एयरक्राफ्टों को खरीदने के कारण फ्रेंच एयरक्राफ्टों के बिक्री भी बढ़ा है, जबकि अमेरिका जिन एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत को लगातार कर रहा है उन एयरक्राफ्टों का अब और एक्सपोर्ट मार्केट में वैल्यू ही नहीं रहा। हालांकि रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका को लगातार झटका मिलने के कारण अब अमेरिका अपने स्ट्रेटेजी को बदलते हुए भारत के सामने उन एयरक्राफ्टों का भी प्रस्ताव रख रहा है जिन्हें कि अमेरिका अपने बेड़े के प्रथम दर्जे के एयरक्राफ्ट मतलब फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में देखता है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत के साथ अमेरिका एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों के सेल को लेकर भी बातचीत कर रहा है, जबकि कुछ अमेरिकी एक्सपर्टों का कहना है कि ये बातचीत काफी अधिक इनिशियल स्टेज में है, जिसे लेकर अभी से संभावनाएं लगाना सही नहीं होगा। मतलब दोस्तों यहाँ पे अमेरिका का प्रयास तो है, लेकिन अमेरिका को भी पता है कि शायद इस प्रयास के अंतर्गत भी अमेरिका को फायदा ना मिले। और दोस्तों अगर खुल के अमेरिका के द्वारा एफ थर्टी फाइव का ऑफर किया जाता है और भारत डायरेक्टली ऑफर को ठुकरा देता है तो इससे अमेरिका के एफ थर्टी फाइव के रेपुटेशन के ऊपर भी काफी बड़ा असर पड़ेगा। हालांकि जिस तरीके से सब घटनाएं घट रहा है इससे तो यही अंदाजा लग रहा है कि शायद भारत एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट भी अमेरिका से ना खरीदे बल्कि अपने ए एम सी ए एयरक्राफ्टों के तहत ही आगे बढ़े। पर यहाँ पे एफ थर्टी फाइव भी अमेरिका के लिए एकमात्र सहारा है जो कि अमेरिका के एयरक्राफ्टों को भारत के बेड़े में प्रवेश करवा सके।
तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को ऑफर करके अमेरिका एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में अपने एयरक्राफ्टों को शामिल करवा पाएगा या भारत राफेल एयरक्राफ्टों को ही परचेस करेगा? कमेंट करके अवश्य बताइए। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।